पूरे देश में मौसम इन दिनों असामान्य है। कहीं झमाझम बारिश हो रही है तो कहीं गर्मी और उमस ने लोगों का जीना मुहाल किया है। 25 सितंबर को हुई बारिश से एक बार फिर मुंबई डूब गई है। वहीं बिहार, राजस्थान के कई जिलों में बाढ़ की स्थिति बरकरार है। बात करें राजधानी की तो यहाँ बीते कई दिनों से लोगों को उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। बीते बुधवार के दिन मौसम विभाग ने बूंदाबांदी का अनुमान जताया था, लेकिन बारिश नहीं हुई। हालाँकि मौसम में हवाओं के चलते ठंडक महसूस की गई। मौसम विभाग के मुताबिक गर्मी उमस से बेहाल लोगों को थोड़ी राहत मिल सकती है। Delhi-NCR में 26 सितंबर को बारिश का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक UP में आने वाले दिनों में बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग की ओर से 26 सितंबर को करीब 16 जिलों में भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में कहीं-कहीं पर तेज बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी UP में कहीं-कहीं गरज चमक के साथ बिजली गिरने की संभावना जताई गई है। पश्चिमी UP में कुछ जगहों पर और पूर्वी UP में अनेक स्थान पर बादल गरजने के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। मौसम विभाग ने प्रदेश के कई जिलों में Yellow Alert जारी किया है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में एक बार फिर भारी बारिश का दौर शुरू हो गया है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए रेड, ऑरेंज और Yellow Alert जारी किया है। भारी बारिश के कारण खेतों में कटी फसलें बर्बाद हो गई हैं और कई जगहों पर यातायात भी प्रभावित हुआ है। वहीं खंडवा में बिजली गिरने से एक महिला की मौत हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में कई जिलों में भारी बारिश और आंधी की संभावना है। चार जिलों में Red Alert जारी किया गया है, जिसमें अलीराजपुर, झाबुआ, उत्तर बड़वानी, दक्षिण पश्चिमी धार जिले के कुछ इलाके शामिल हैं। इसके अलावा बात करें मुंबई की तो पिछले दो दिनों की बारिश ने मायानगरी को डूबा दिया है। भारी बारिश के बाद सड़कों पर जलजमाव हो गया है और इसके अलावा अंधेरी रेलवे स्टेशन पर पानी भर गया है। IMD ने मुंबई, ठाणे, रायगढ़, रत्नागिरी के लिए Red Alert जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र ने पहले Orange Alert जारी किया था, जिसे Red Alert में तब्दील कर दिया है। कुछ इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। इसके अलावा अगले तीन दिनों में Konkan और Goa, Gujarat क्षेत्र, मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा में व्यापक रूप से हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। 27 सितंबर को आंधी, बिजली और तेज हवाओं के साथ अलग-अलग जगहों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की भी संभावना है। इसके साथ ही बिहार में भी बाढ़ से हालात बदतर हो गए हैं। मौसम विभाग ने प्रदेश के लगभग सभी जिलों में कुछ-कुछ स्थानों पर बिजली चमकने और मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की संभावना जताई है। कई जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने के भी आसार हैं। आज पटना सहित 20 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है।